वर्नायू का बड़े हम लोगों ने सेलिबरेट नहीं किया और क्यों नहीं किया मैं आप लोगों को बताऊंगी एक ही बेटा है और सबको मन करता है एक ही बच्चा बड़े celebrate करने का बर्णायू को नहीं कर पाया क्याए को बहुत जधा बिमार होता है जब भी बड़े आ जाता है तभी बड़े बठों हो जाता है इसलिए एकदम मन मेरा खराब था तो आज बड़े है और सुबे सुबे वरनायू एकदम सा बहुत जादा एकदम मतलब वीक हो गया है और सुबे सुबे बुखार आ गया है और सुबे सुबे मेरा गोधी में आना स्टार्ट कर दिया वरनायू मतलब उसका मन एकदम बिल्कूल सा खराब हो गया है तो आज का द जैसे कि मैं फूल ले रही हूँ वर्णयों का अभी जब हम लोग पूझा करेंगे उपर तो इसी वज़े से पूझा के लिए मैं फूल ले रही हूँ और वो सो गया है मतलब सोनी का मतलब बहुत ज़दा आलस वो कर रहा है इसके बाद मैं येलो फ्लावर ले रही हूँ और पता है आप लोग को है येलो फ्लावर मेरा गुर्जी को बहुत ज़ादा पसं है और इसके बाद ये जो फूल है ये पिर ये ममी मतलब ममी ने दिया था और ममी ने ही इसको रोपा था तो बहुत प्यार असा फ्लार्स हुआ है यहाँ पर बस पूझा करने के लिए मेरे को लेली चाहिए छोड़ा बहुत तो मैं यहां पर पूजा कर रही हूँ और वर्णायू का दिन अच्छा रहे और आप लोग का भी दिन अच्छा रहे आज का बड़े अच्छे से जाए मैं सेलिब्रेट नहीं कर रही हूँ फिर भी जो भी है अपना काम वो मैं पूढा कर रही मतलब पूजा करने का जो भी है घर का नियम और यहां पर मैंने तुलसी में पानी चड़ा दिया और इसके बाद मेरा पूजा आज खतम हो गया है और फिर मैं जा रही हूँ अंदर और यहां पर थोड़ा सा पानी पी दियो और वर्णायू अभी भी मेरा गोदी में है उसे अब बिल्कुल ठीक नहीं है तो इसलिए आलस फिल कर रहा है और मेरा भी मन अच्छा बिल्कुल नहीं लग रहा है क्योंकि आस का दिन है तो सास सुर वर्णायों के पापा पापा के फैमली मेरा फैमली कोई नहीं देता है यह बड़े मनाने के लिए उसका जब बड़ा हो जाएगा तब मना लेगा कोई बात नहीं और इसके बाद जो केक रह गया था वो कल का रात का केक वो ठोड़ा सा टेस्ट कर रही हूँ और एक बात हम लोग ने अभी भी घर कंप्लिट कियाने अभी घर बनाने के लिए बहुत अभी भी बनाना है सो धिरे-धिरे हम करेंगे इसके बाद वर्नाय को पानीवानी पिला रही हूँ और बस को मतलब सेट कर रही हूँ और मतलब रही हो जाया था वहां पर दिदी मतलब उसका दीडी कीक्स बगिरा खा है नहां पर जो चीती है मिठाई में Benewy अब ऐक दम इन्जॉए कर रहे हैं जिसको हो गया है और फिर मंदिर से कमाइख्या मंदिर से जो मैंने रस्ती धागा लाया था वो वनायो को बानने के लिए मैं यहां पर रेडि कर रही हूं और यहां पर देखें प्लेट में चावल और जो भी है पूजा का मतलब सामान में यहां पर रेडि कर रही हूं और बस वनायो को जो भी पूजा करना है वो पूजा कर रही हूँ और इसके बाद इसको तीलग विलक लगा देंगे वनायो को और बस बच्चा मेरा एंजॉय कर रहे है अभी सुबह तक उसका तबियर खड़ाप था बुखार था उल्टी ऐसा यह सब था बट अभी ठोड़ा ठीक हो रहा है तो आज का दिन मै यहाँ पे कैंडल चलाओंगी और यह केंडल से बहुत अच्छा लगता है इसे fire हो तो आप लोग को ना में एक बात भूलक आगकों को जो भी में व्लोक बगारा देती है आप लोग को कैसा लगता है फ्ली स्कामेंट बट हाई अच्छा भी लगे बुरा भी लगे फिर भी बताएगा और बस वर्णाय का बड़े हम लोग ने ऐसे छोटे-मोटे celebrate किया ऐसा नहीं कि मैंने बहुत ज़्यादा लोगों को बुलाया बस मंदिर में गया पूजापाट कर लिया घर पे भी पूजापाट कर लिया और ऐसे कि मैंने अपना जो भी है बच्चे का बड़े मैंने खतम कर लिया और एक ही बेटा है सबको मन करता है मतलब बड़े मनाने के लिए पर क्या ही करे वर्णाय के टपीएट के लिए हम नहीं मना पाते है और आभी बस वरनायू केक कटिंग कर रहा है वो बहुत ज़दा मजे में है अभी क्योंकि सुबह तक टबेट खड़ाब था और अभी केक मिल गया तो अच्छा हो गया तो ऐसा ने कि इतना बड़ा केक मेरे अखेले खाया वरनायू ने खाया उसके दीदी ने खाया पापा न बस एक ही मेरे को टेंशन है और खाया जाता बहिं जाता है तो इसलिए म 의कोंता इंशन होता रहता है क्यों मतलब टाहिम बेंशहा खिलाती हूं फिर había talked का वлять रहेएं नहीं बर रहा है चो यह यह वह कुछ हो गया है और अच्छा आदमी बने बरो का रिस्पेक्ट करें और बस इतना ही और आज का जो ब्लॉक्स है ना इसको मैं लंबा नहीं करूंगे क्योंकि आप लोग बोर हो जाएंगे और वर्णायों भी केक के उपर तूट पड़ेंगे उसको केक बहुत ज़ादा पसन है सो इसी वज़े से फिर से एंगे अच्छा सा व्लॉक्स के साथ अब तक आप लोग खुश रहेगा सेफ रहेगा और मैंने अपना जो भी घर का पुझा कर लिया वर्णायों का बड़े ऐसे खतम कर दिया है छोटा बोटा के साथ ही खतम कर दिया मैंने सब कुछ और नया के कटिंग किया सिर्फ दो ही था तो एक ममी के घर पर भेज दिया इसको भेज दिया बस लॉक्स खतम लॉक्स है ही नहीं सो आप लूग को आज का व्लॉक्स कैसा लगा अच्छा लगे तो लाइक को में शेयर करना मत भूलेगा सो बच